गुणोत्तर श्रेणी के n पदों का योगफल, the sum of n terms of a GP. माना कि किसी गुणोत्तर श्रेणी का प्रथम पद a, पदानुपात r तथा n पदों का योगफल Sn है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं Sn equal to a plus A R plus A R square plus A R cube and so on, और अंतिम पद होगा प्लस ए आर का पावर एन माइनस वन। माना यह समीकरण एक है। अब समीकरण एक के दोनों पक्षों में यदि हम आर का गुणा करके दाएँ पद को एक पद आगे खसका कर लिखें तो हमें मिलेगा r into S N equal to A R plus A R square plus A R cube plus A R का पावर फोर, और आगे भी इसी तरीके से पद मिलेगा, और अंत के दो पद होंगे ए आर का power n minus one plus A R का पावर एन। इसे समीकरण दो नाम देते हैं। अब समीकरण एक में दो को यदि घटा दें तो हमें मिलेगा S N into one minus R equal to A minus A R का पावर एन। अब देखिए ये जो दो समीकरण हमें मिल रहा है, पहले समीकरण का पहला पद और दूसरे समीकरण का अंतिम पद, सिर्फ ये दो पद बचेंगे, बाकी सभी पद एक दूसरे से कैंसिल हो जाएँगे। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है S N into one minus R equal to A minus A R का पावर एन। इन दोनों पदों से यदि हम ए कॉमन ले लें तो हमें मिलेगा A into one minus R का पावर एन, और हमें ज्ञात करना है एस एन, एन पदों का योगफल। तो हमें मिल जाएगा S N equal to A into one minus R का power n upon one minus R. ये वन माइनस are को हमने राइट हैंड साइड पर पक्षांतर कर दिया है। तो S N equal to A into one minus R का power n upon one minus R, जबकि r is less than one, ये मान लेते हैं तीसरा समीकरण है, तथा S N equal to R का power n minus one upon R minus one, जबकि r is greater than one, ये चौथा समीकरण। तो ये जो समीकरण, तो ये जो सूत्र तीसरा और चौथा मिला है, यही गुणोत्तर श्रेणी के एन पदों का योगफल है। यहाँ पर दो स्थितियाँ हैं, जब आर का मान एक से बड़ा है और जब आर का मान एक से छोटा है। तो इन स्थितियों का ध्यान रख करके इन सूत्रों का उपयोग करना है। अब यदि समीकरण तीन और चार में ब्रैकेट को ओपन कर दिया जाए तो समीकरण तीन से हमें मिलेगा S N equal to A minus A R का power n upon one minus R. और आपको यह पता है कि समांतर श्रेणी का अंतिम पद ए आर का पावर एन माइनस वन होता है।
तो इस तरीके से अंतिम पद को हम लिख सकते हैं ए आर का power n minus one into r. तो अंतिम पद को हम यदि एल से प्रदर्शित करें तो हमें मिलेगा S n equal to A minus R L upon one minus R, जबकि r is less than one है। और इसी तरीके से चौथे समीकरण का रूपांतरण करें तो हमें मिलेगा S n equal to R L minus A upon R minus one, जबकि r is greater than one है। अनंत गुणोत्तर श्रेणी का योगफल, the sum of an infinite GP. यदि किसी गुणोत्तर श्रेणी के पदों की संख्या अनंत हो तो वह अनंत गुणोत्तर श्रेणी कहलाती है। दूसरे शब्दों में अनंत गुणोत्तर श्रेणी का कोई अंतिम पद नहीं होता। माना कि गुणोत्तर श्रेणी का प्रथम पद ए पदानुपात आर तथा एन पदों का योगफल एस एन है, तब हम लिख सकते हैं S n equal to A into one minus R का power n upon one minus R, जबकि r is less than one है। अब ब्रैकेट को ओपन करके दोनों पदों को हम अलग-अलग लिखते हैं तो हम लिख पाएंगे S n equal to A upon one minus R minus A R का power n upon one minus R. यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आर का जो संख्यात्मक मान है यह एक से कम है, इसलिए जैसे जैसे एन का मान बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आर का घात एन का मान जो है वो घटता जाएगा। यदि एन अनंत की ओर अग्रसर होता है तो आर का घात एन का जो मान है यह शून्य की ओर अग्रसर होगा। इस तरीके से अनंत गुणोत्तर श्रेणी का योगफल या फिर अनंत पदों या फिर गुणोत्तर श्रेणी के अनंत पदों का योगफल S infinity equal to A upon one minus R होगा। यदि r is greater than one हो तो अनंत गुणोत्तर श्रेणी का योगफल अपरिमित या फिर अनंत होता है। आवर्त दशमलव, रिकरिंग डेसिमल। यदि बार-बार आने वाले अंक के ऊपर दशमलव का चिन्ह लगा दें तो इस दशमलव को आवर्त दशमलव कहते हैं। जिस अंक के ऊपर दशमलव का चिन्ह लगा हो उसकी पुनरावृत्ति होती है, जैसे कि 4.25 और ये 5 में हमने एक डॉट लगाया हुआ है, तो इसका मतलब ये है ये इक्वल टू है 0.4255555 जब तक आप लिखना चाहें। इसी तरीके से यदि 0.425 हो और 2 और 5 दोनों में यह दशमलव लगा हो तो इसका अर्थ है 0.25252525। तो इस तरीके से जिन पदों पर दशमलव लगा होता है ऊपर उन पदों की पुनरावृत्ति होती है। वास्तव में आवर्त दशमलव को एक अनंत गुणोत्तर श्रेणी के रूप में व्यक्त किया जा सकता है जिसका योगफल परिमित संख्या होता है।
अतः आवर्त दशमलव वाली संख्याओं का मान निकालने के लिए हम गुणोत्तर श्रेणी के अनंत पदों के योगफल का जो सूत्र है S infinity equal to A upon one minus R, इसका प्रयोग करते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं इससे संबंधित कुछ प्रश्न।
तो हमने ये देखा कि गुणोत्तर श्रेणी के n पदों का योगफल दो स्थितियों में ज्ञात किया जाता है, जब r का मान एक से अधिक हो और जब r का मान एक से कम हो। तो इसे हम लिखते हैं S n equal to A into R का power n minus one upon R minus one, जब r का मान एक से बड़ा होता है। और दूसरा S n equal to A into one minus R का power n upon one minus R लिखते हैं, जब r का मान एक से छोटा होता है। तो आइए देखते हैं इससे संबंधित कुछ प्रश्न।
तो अब हम प्रश्न देखने वाले हैं जहां पर गुणोत्तर श्रेणी के n पदों का योगफल हमें ज्ञात करना होगा। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। इसमें दिया है one plus two plus four, इस तरीके से आगे पद दिए गए हैं। तो चलिए इसे हल करते हैं। तो ये गुणोत्तर श्रेणी में जो प्रथम पद है इसे हम ए से प्रदर्शित करते हैं, इसका मान एक है और पदानुपात या सार्वानुपात दो क्रमागत पदों का अनुपात होता है। तो यदि मैं दूसरे पद में पहले पद का भाग कर दूं तो मुझे यहाँ पर मिल रहा है दो, और यही सार्वानुपात है इस समांतर इस गुणोत्तर श्रेणी का। अब गुणोत्तर श्रेणी के n पदों का योगफल जब r का मान एक से बड़ा हो तब हम उपयोग करते हैं a into are का power n minus one upon R minus one. और हमें प्रश्न में कहा गया कि n equal to ten अर्थात दस पदों का योगफल ज्ञात करना है। तो ये मिल जाएगा हमें S ten equal to A, A की वैल्यू है वन, आर की वैल्यू है टू, एन की वैल्यू फिर से ten, minus one upon two minus one. Two minus one करेंगे तो मिल जाएगा वन, और टू का power ten, one zero two four minus one upon one, one zero two three. तो इस तरीके से हम गुणोत्तर श्रेणी के दिए गए या पूछे गए n पदों का योगफल हम ज्ञात कर सकते हैं। श्रेणी one plus three plus nine plus twenty seven इस तरीके से और पद दिए गए हैं और हमें कहा गया है कि आठ पदों का योगफल ज्ञात कीजिए। तो पूर्व प्रश्न की भांति हमें इस प्रश्न से यह कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि प्रथम पद जो है ये एक है और सारानुपात आर से प्रदर्शित करते हैं। अगर तीसरे पद में मैं दूसरे पद को भाग दे दूं तो मुझे मिल जाएगा तीन। तो ये सार्वानुपात है और हम जानते हैं कि एस एन गुणोत्तर श्रेणी के एन पदों का योगफल होता है ए आर का power n minus one upon R minus one. हमें पूछा गया है आठ पदों का योगफल।
तो S eight equal to A का मान एक है, आर का मान जो है ये तीन है, तो तीन का घात आ जाएगा आठ और ये ऋण एक और बटे तीन ऋण एक। आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा छः हज़ार पाँच सौ इकसठ और इसमें एक घटाना है और इसको दो से भाग देना है, तो ये आपको मिल जाएगा six five six zero upon two और आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड एटी और यही उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। श्रेणी one minus one by three plus one by three square minus one by three cube, इस तरीके से आगे पद दिए गए हैं। इस गुणोत्तर श्रेणी का हमें n पदों का योगफल ज्ञात करना है। तो इसे हल करने के लिए भी श्रेणी से हम प्रथम पद लिख सकते हैं, इसका मान एक है और r निकालने के लिए दूसरे पद में आप पहले पद का भाग दे दीजिए, ये मिल रहा है माइनस वन बाई थ्री, ये सर्वानुपात है और ये जो है मान ये एक से छोटा है, अतः हम इस सूत्र का उपयोग करेंगे S N equal to A into one minus R का power n upon one minus R. जब आर का मान एक से छोटा होता है तब हम इस सूत्र का उपयोग करते हैं। अब इसके एन पदों का योगफल के लिए ये सूत्र है। अब मान रख देते हैं, ए का मान है एक, वन माइनस आर, आर का मान है minus one by three, minus one by three इसका पावर है एन, इसको ब्रैकेट स्क्वायर ब्रैकेट लगा लेते हैं, और one minus minus one by three, आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा minus one minus minus one by three का पावर एन अपॉन माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा one plus one by three, लघुत्तम समापवर्त लेंगे तो आ जाएगा तीन और सरल करने पे ये पूरा पद आ जाएगा चार बटे तीन या फोर बाई थ्री, तो ये फोर बाई थ्री आएगा, सॉल्व करने पे थ्री बाई फोर इस तरीके से मिलेगा और ये one minus minus one by three का पावर एन, यही गुणोत्तर श्रेणी के एन पदों का योगफल है जो हमें ज्ञात करना था। श्रेणी x plus y plus x square plus two x y plus y square plus x cube plus three x square y plus three x y square plus y cube, इस तरीके से आगे पद हैं और इसका हमें एन पदों का योगफल ज्ञात करना है। इस श्रेणी से भी हम प्रथम पद ले सकते हैं, ये है x plus Y और सर्वानुपात या पदानुपात निकालने के लिए दूसरे पद में पहले पद का भाग कर देंगे। तो ये जो x square plus two x y plus y square है, ये x plus Y का होल स्क्वायर
का विस्तार है। तो यहाँ से ये x plus y, x plus y cancel हो जाएगा, यहाँ पर एक x plus Y बचेगा या घात एक होगा। तो इस तरीके से r का मान भी हमें x plus Y प्राप्त हो रहा है। अब गुणोत्तर श्रेणी के n पदों का योगफल a r का power n minus one upon r minus one होता है। इसमें हम मान रख देते हैं equal to a x plus y और आर का पावर n मतलब x plus Y का पावर n फिर minus one upon r minus one, r का मान है x plus Y और फिर ये माइनस वन, और यही वह उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न है zero point one five, zero point zero one five, zero point zero zero one five, इस तरीके से गुणोत्तर श्रेणी के पद हैं और हमें 20 पदों का योगफल ज्ञात करना है। तो गुणोत्तर श्रेणी के n पदों का योगफल ज्ञात करने के लिए हमें प्रथम पद और सार्वानुपात ज्ञात होना चाहिए। तो यहाँ से श्रेणी से हम लिख सकते हैं a equal to zero point one five और सार्वानुपात या r का जो मान है इसे हम दूसरे पद में पहले पद को भाग देकर प्राप्त कर सकते हैं। अब इसे सरल कैसे करते हैं, आप पिछले कक्षाओं में सीख चुके हैं। तो ये 15 है, दशमलव के बाद इस दशमलव को हम यहाँ पर शिफ्ट करना चाहते हैं तो एक दो तीन, तीन अंक यहाँ पर आ रहे हैं, इसलिए आप इसे 1000 से भाग देंगे। इसी तरीके से ये 15 है और 1 2 दो डिजिट बाद आप दशमलव को शिफ्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम इसे 100 से भाग देंगे। तो इस तरीके से ये 15 और 15 कैंसिल हो जाएगा। ये 1000, इस 1000 में से ये कैंसिल होने के बाद अल्टीमेटली आएगा वन अपॉन टेन, जो कि एक से इसका मान छोटा है। तो गुणोत्तर श्रेणी के n पदों का योगफल a into one minus R का power n upon one minus r होता है। जब r का मान एक से छोटा होता है तब हम इस सूत्र का उपयोग करते हैं। और हमें पूछा गया है 20 पदों का योगफल, तो ये मिल जाएगा एस ट्वेंटी ए तो zero point one five one minus R और आर का मान है वन अपॉन टेन और एन का मान है twenty upon one minus R और फिर से आर का मान है वन अपॉन टेन। आगे सॉल्व करने के लिए ये फिफ्टीन और इसे आप अपॉन हंड्रेड लिख सकते हैं। इसी तरीके से इस पद को यदि सरल करना चाहें तो कर सकते हैं, अन्यथा आप सीधा इसको उसी तरीके से लिख सकते हैं one minus one upon ten का पावर ट्वेंटी और इसको हल करने पर आपको मिलेगा नाइन अपॉन टेन, ये नाइन अपॉन टेन।
आगे सरल करते हैं, ये 15 और ये 100 और ये 10 और ये 9, उसके बाद में जो पद है ये वन अपॉन टेन का पावर ट्वेंटी। यहाँ से ये एक ज़ीरो और एक ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा और फिफ्टीन पंद्रह छक्के नब्बे होता है, तो इस तरीके से आ जाएगा one by six one minus one upon ten का पावर ट्वेंटी। और ये इस गुणोत्तर श्रेणी के प्रथम बीस पदों का योगफल है जो कि हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न है वर्गमूल सात, वर्गमूल इक्कीस, तीन वर्गमूल सात, इस तरीके से गुणोत्तर श्रेणी दी गई है। एन पदों का योगफल हमें ज्ञात करने कहा गया है। तो हम जानते हैं कि गुणोत्तर श्रेणी के एन पदों का योगफल ज्ञात करने के लिए हमें ए और आर का मान ज्ञात होना चाहिए। तो ए इक्वल टू या ए का मान वर्गमूल सात है, आर का मान दूसरे पद में पहले पद का भाग कर दीजिए, तो ये आपको मिल जाएगा वर्गमूल तीन, और वर्गमूल तीन का मान एक से बड़ा होगा, चूँकि वर्गमूल तीन होता है एक दशमलव सात तीन दो एक, तो इस तरीके से यह मान बड़ा है। और गुणोत्तर श्रेणी के एन पदों का योगफल ए इंटू are का power n minus one upon r minus one, इसका उपयोग करते हैं जब आर का मान एक से बड़ा हो। हमें यहाँ पे एन पदों का योगफल पूछा गया है, तो ए और आर का मान हम इसमें रख देते हैं। S n equal to square root seven और आर का मान है फिर से रूट थ्री और इस पूरे का पावर है एन, फिर minus one upon r minus one, तो ये रूट थ्री माइनस वन। अब ये रूट थ्री माइनस वन है, आप इसे सरल करना चाहें तो गुणों तो हर का परिमेयकरण कर सकते हैं, इसके संयुग्मी के साथ गुणा व भाग करते हैं। तो वर्गमूल तीन ऋण एक का जो संयुग्मी होगा वर्गमूल तीन धन एक होगा। इस तरीके से आगे हम इसे सरल कर सकते हैं। ये मिल जाएगा वर्गमूल सात, a plus b a minus b, चलिए इसे यहीं पर सॉल्व कर लेते हैं। वर्गमूल सात और इसे वर्गमूल, देखिए वर्गमूल तीन है, इसका मतलब है तीन का घात एक बटे दो है, और इसमें जब घात हम n लिखेंगे तो इसमें भी n का गुणा हो जाएगा, तो इस तरीके से तीन का घात n बटे दो हो जाएगा। ये हम लिख रहे हैं तीन का घात n बटे दो और ये ऋण एक और a plus b a minus b solve करेंगे तो मिलेगा a square minus b square, a का स्क्वायर करेंगे तो थ्री और बी का स्क्वायर माइनस वन, सॉल्व करने पर ये मिल जाएगा टू, तो square root seven by two और फिर थ्री का power n by two minus one, यही इस गुणोत्तर श्रेणी के एन पदों का योगफल है।
तो अगला प्रश्न है, श्रेणी दो बटे नौ ऋण एक बटे तीन धन एक बटे दो, इस तरीके से पद हैं। इसके कितने पदों का योगफल पचपन बटे बहत्तर है, ये हमें ज्ञात करना है। तो इसमें हम यह मान करके चलेंगे कि n पदों का योगफल जो है वो पचपन बटे बहत्तर है और सरल करते जाएंगे सूत्र का उपयोग करके और हमें n का मान मिल जाएगा। चलिए इसका हल लिखते हैं। आ, माना गुणोत्तर श्रेणी के n पदों का योगफल पचपन बटे बहत्तर है। अब जो गुणोत्तर श्रेणी दी गई है वहां से हम प्रथम पद लिख सकते हैं, यह है दो बटे नौ, और सर्वानुपात निकालने के लिए दूसरे पद में भाग दे देते हैं पहले पद का। इसे सरल करने के आप लिख सकते हैं minus one upon three into nine upon two. भाग को गुणा में बदल देंगे और अंश को हर में परिवर्तित करके इसे सरल कर सकते हैं। तो तीन तिया नौ, तो ये मिल जाएगा ऋण तीन बटे दो। ये ऋण तीन बटे दो का जो मान है, ऋण तीन बटे दो है वो एक से छोटा है। तो गुणोत्तर श्रेणी के n पदों का जो योगफल होता है S n equal to one minus R का power n upon one minus R, इस सूत्र का उपयोग करेंगे। यह तब उपयोग करते हैं जब आर का मान एक से छोटा होता है। और हमने ये माना कि इसके n पदों का जो योगफल है ये पचपन बटे बहत्तर है। तो a का मान हम रख देते हैं ये दो बटे नौ, फिर एक r का मान है माइनस थ्री अपॉन टू और इसका पावर है n, और अपॉन वन माइनस are, फिर से r का मान माइनस थ्री बाई टू और इसका मान है पचपन बटे बहत्तर। आगे सरल करेंगे तो ये मिल जाएगा दो बटे नौ और ये माइनस और माइनस हो जाएगा plus one plus three upon two, और उसके बाद में अंश में जो पद है one minus minus three upon two और इसका पावर है n equal to fifty five upon seventy two. ये टू अपॉन नाइन, इसे सॉल्व करेंगे तो देखिए इसका लघुत्तम समापवर्त आ जाएगा दो और दो और तीन पाँच, पाँच बटे दो, तो ये पाँच बटे दो। और ये जो पद है इसे हम इसी तरीके से रखते हैं, one minus minus three by two का पावर एन और ये इक्वल टू है फिफ्टी फाइव
upon seventy two. अब आगे सरल करें तो one minus minus three upon two इसका power n equal to fifty five upon seventy two और इन दोनों पदों को हम पक्षांतर कर देते हैं तो इसको हम लिख सकते हैं नौ बटे दो और इसको लिख सकते हैं पाँच बटे दो। तो इसे कैंसिल करेंगे तो नौ एकम नौ नौ अट्ठे बहत्तर, तो ये यहाँ पर आ जाएगा आठ, ये और ये आठ। सरल करने पर आपको मिल जाएगा दो सौ पचहत्तर बटे बत्तीस। अब हमें ये n का मान ज्ञात करना है तो माइनस थ्री बाई टू पूरे का पावर n, इसको मैं राइट साइड पर पक्षांतर कर दूं तो ये मिल जाएगा और इस पद को इस तरफ ले आएंगे तो one minus two seventy five upon thirty two solve करने पर आपको मिल जाएगा minus two forty three upon thirty two, या फिर इसे आप लिख सकते हैं माइनस थ्री बाई टू का पावर एन ये वाला पद, और इस पद को आप लिख सकते हैं माइनस थ्री बाई टू का पावर फाइव। आधार समान है तो घात भी समान होंगे, आधार समान है और ये बराबर का चिन्ह लगा हुआ है इसलिए n बराबर हमें पाँच मिल जाएगा। और यही हमें ज्ञात करना था कि इस गुणोत्तर श्रेणी के कितने पदों का योगफल पचपन बटे बहत्तर है, तो वह है पाँच पदों का योगफल है। अगला प्रश्न है, यदि एक धन दो धन दो का घात दो धन दो का घात तीन इस तरीके से पद हैं और अंतिम पद है दो का घात एन ऋण एक बराबर दो सौ पचपन है, तो हमें एन का मान ज्ञात करना है। तो इसे ज्ञात करने के लिए हमें गुणोत्तर श्रेणी के एन पदों के योगफल का जो सूत्र होता है उसका उपयोग हमें करना होगा। यहाँ से हम लिख सकते हैं कि गुणोत्तर श्रेणी का प्रथम पद एक है, सर्वानुपात दो है, दूसरे पद में आप पहले पद का भाग कीजिए दो मिल जाएगा। अब यह लिखा गया है कि one plus two plus two का पावर टू प्लस टू का पावर थ्री और अंत में जो पद है ये टू का पावर एन माइनस वन है और ये इक्वल टू है दो सौ पचपन के बराबर है। तो ये गुणोत्तर श्रेणी है, इसके एन पदों का योगफल का यदि हम सूत्र लगाएं तो चूंकि एस एन गुणोत्तर श्रेणी के एन पदों का योगफल होता है ए इंटू are का power n minus one upon r minus one, इस सूत्र का हम उपयोग करेंगे। लेफ्ट हैंड साइड में यह सूत्र लगाएंगे, ए का मान है एक,
R का मान है दो, दो का घात n और फिर ये ऋण एक और आर ऋण एक, तो दो ऋण एक बराबर है दो सौ पचपन। दो में एक घटाएंगे मिल जाएगा एक। तो इस तरीके से आपको मिल रहा है यहाँ पर टू का पावर एन और फिर ये minus one equal to two fifty five. आगे सरल करेंगे, ये ऋण एक है उसे पक्षांतर कर देते हैं तो राइट हैंड साइड में जा करके यह जुड़ जाएगा और आपको मिल जाएगा दो सौ छप्पन। दो सौ छप्पन को हम लिख सकते हैं दो का घात आठ। दोनों संख्याएं बराबर है, आधार समान है तो घात भी बराबर होंगे, तो हमें n का मान जो है ये मिल गया आठ और यही हमें ज्ञात करना था।